हेलो प्रेंस वेलकम बाक इन वा यूट्व चैनल फ्रेंस इस फिरों आप लोगको ओनलाइन म्यूजिक प्लेयर अप्लिकेशन बना करके दिखलाने वाला हूं सौफी भाई जीयो सावन की तरह आपका ओनलाइन इसमें म्यूजिक प्लेयर कर सकता है यूजर तो आप्लिकेशन ओपन करके आपको दिखाएँ किसतरा का अप्लिकेशन है ऐना पर दो सकता हो हम सबसे ऑप्लिकेशन करेगा इनारी आपासवी的 अपडिकेशन कर देता हूँ तो उसके बाद देख सकते हैं आपका application का home page कुछ इस तरह कायागा, देख सकते हैं आप multiple song यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर sliding भी चल रहा है, इस तरह से slider भी लगा सकते हैं अपना application के अंदर, trending song यहाँ पर देख सकते हैं, show कर रहा है कुछ इस तरह से एकदम, must application, geo sound की तरह आ online, race हो की तरह आपका application चल ले वाला, इसके अंदर आप Google AirMob का ad लगा सकते हो, Facebook Audience Network का ad लगा सकते हो, उसके थुरू आप इस application से earning कर सकते हो, artist पर click करेंगे, artist का जितना भी song होगा, सारा show करेगा, ठीक है, album यहाँ पर click करते, album के अंदर जितने भी song होगा, सारे यहाँ पर show क करेगा, यहाँ पर देखें, हम थी लाइंगे, क्लिक करेंगे, option आएगा, add to playlist, add qures, download, search YouTube, share, यह सारे option आएगे, नीचे, आपका add आएगा banner, ठीक है, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ, तो अभी गाईज हम homepage उसके recent पर click करेंगे, तो recent के अंदर जितने भी music play key होगा, यह सारा यहाँ पर song सू करेगा, आपके application के अंदर, उसके बार यहाँ थी लाइन में क्लिक करेंगे, यहाँ पर भी भूह सार option मिल जाएगा, home artist, album, all song, playlist, my list, music library, download, favorite, suggest song, setting, login, so setting पर click कर देते, इसके अंदर भी कुछ आपको option का इस मिल जाएगा, चाहाँ बे कुछ application का pages है, य मैंने dark mode किया था application, इसलिए black दिखरा था, white mode के अंदर, कुछ इस तरह का आपका दिखता है, आपका application, तो इस तरह का application हम गाईज, इस video में आपको बना करके दिखलाने वाले हैं, गाईज, जो application बनाने वाले हैं, android music player, online mp3 song app, तो इस code के through हम इस application को बनाने वाले हैं, तो इसका सबसे main main feature से मैं आपको आपको दिखा भी देता हूं, गाईज, तो application का look देखी सकते हो, गाई, dark and demode आपको मिल जाता है, category का आप से मिलता है, latest song का आप से मिलता है, artist, album, L song, playlist, add song to playlist, my list, offline playlist, add song to playlist, music player, ये सारे option मिल जाता है, ये आपका जो application बनेगा, Android 2 एक अंदर बन option मिल जाता है, और इसका complete feature आप इस application का यहाँ पर आप गाईज, देख सकते हो, और admin का feature आप यहाँ पर देख सकते हो, गाईज, तो गाईज, इस application का कुछ इस तरह का आपको powerful admin पर मिलता है, जहाँ से आप पूरा कंट्रोल करते हो, आप अपने इस application को, तो यहाँ पर admin panel से लगा सकते हैं, सेटिंग पर क्लिक करके आपको दिखा भी देते हैं, तो देखें, यहाँ पर add setting के अंदर जाएंगे, तो यहाँ सब admin panel से भी आप जब भी चाहो, अपना ads unit चेंज कर सकते हो, फेस्बूक का, एडमोब का लगाना चाहते हो, आपको admin panel के अंदर ही इसका source code आपको download करना होगा, download करने को आपको zip file मिलता है, zip file को आपको simply extract करना है, extract करने का आपको folder मिलता है, folder के अंदर आप folder open करेंगे, इसके अंदर आपको 3 folder मिलेगा, PHP code, ठीक, इसके अंदर आपका source code मिलेगा, यह PHP admin panel का file है, उसका phd है, औक इसको आप UI से change कर सकते है, इसका source code है, जो की application का source code है, तो सबसे फिल आपको PHP code को setup करना है, admin panel को setup करना है, तो आपको इसके अंदर जाएंगे, PHP web service, ठीक है, यह job का है, इसको आपको upload करना है, अपने cpnl के अंदर, तो यह आपका zip file बना करके upload करना है, add to add chip, यहां से zip बना देना है, zip बना करके आप आपको upload कर देना, अपने hosting उपर cpnl के अंदर, तो किस तरह से upload करते हो भी मैं आपको दिखा रहा हूं, यह आप upload बे क्लिक करना है, अपने cpnl के अंदर जाना है, upload बे क्लिक करके इसको drag and drop कर देंगे, आपका upload हो जायागा, कुछ इस तरह से देख सकते हो, इस तरह से आ domain domain के अंदर, जो भी हमारा directory होगा, उसके अंदर move कर देंगे देन, open level बे क्लिक करेंगे, अपना domain browser के अंदर open करेंगे, तो चली open करते हैं, यहाँ पर browser के अंदर अपना domain, उसके बाद आपको आपको क्लिक करना है, android online mp3 installs पर आपको क्लिक कर देना है, और इसको install कर लेना domain कम दिखा रहा है, rate बता रहा है, तो उसको phy version आपको change कर लेना है, उसका आपको net पर क्लिक कर देना है, उसका आपको verify करना है, इसका लाइसेंस, ठीक है, तो यहाँ पर अपना username और license आपको मिल जायागा, code भाई करने पर, ठीक है, उसका आपको डाल देना है, उसका आप documentation open होगे, installation process यहाँ पर भी बताया गया है, जैसे बताया गया, install कर सकते हैं, पर details डालना है, उसके बाद verify हो जायागा, उसके आपको database का details डालना है, जो कि आपको database यहाँ से बना सकती हो, मैं आपको बता दे रहा हूँ, यहाँ पर, हमाई इसको database पर जा करके, आप यहाँ स अपना database create कर सकते हो, ठीक है, और डाल दोगे तो आपका import हो जायागा, database यहाँ सक्सेसफुली बन जायागा, आपका admin panel, उसका admin का default login है, username, admin, password, admin, small letter में आपको टाइप करके login कर लेना है, देख सकती username and password यहाँ पर बताया गया है, अब इससे login कर सकते हो, default, login करने का आपको password change कर लेना है, ठीक है, प्रोगे जामरे admin पे सक्सेसफुली इस्टॉल हो चुक है, उसके बाद application आपको बनाना है, तो गया application आने के लिए आपको back आना है, ठीक है, आपको application वाले file इसके अंदर जाना है, तो source code का आपको एक folder मिलता है, इसके पोल्लिक करना है, इसका डाइक directory कोपी करेंगे, and then Android 2A के अंदर हम जाएंगे, कुछ इस तरह से जाएंगे, ओपेन पे क्लिक करेंगे, हमने जो directory कोपी किया तो उसो control भी कर देंगे, और इस तरह से आपके सामने option आज जायागा, online MP3 latest version, ओके, तो इस वागो क्लिक कर देना, green वाले को select करके, OK पे क्लिक कर देना है, उसके अपका project load हो जाएंगे, Android 2A के अंदर, उसका इसके अंदर क्या-क्या चेंज़ेच करना हम आपको बताता हूं, तो चेंज़ेच आपको documentation के अंदर भी बतायागा, documentation भी open कर सकते हैं, यहां से, अपे हम open कर लेते हैं, तो documentation भी बतायागा, क्या-क्या ने में देख सकते हो, तो package name change करने से पहले मैं आपको package name दिखाया था, यह हमारा अभी के time package name इसको change करेंगे, तो उसके लिए Java के अंदर जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, अब देख सकते हो, same package name यहां पर हमारा show कर रहा है, com, apps, उसके बाद नीचे show कर रहा है, online MP3 आपक match कर लेना है, वही change करना है, तो मैं 20 ओला change करके आपको दिखायता हूँ, यह पर रिप्लेक्टर करेंगे, रिनेम करेंगे, इसके जगए रिनेम पैकेशन को, इसके जगए जो भी नाम हम देना चाहते है, आप अप्लिकेशन का जो भी नाम रखना चाहते हो, उससे ग्रेट यहां पर change हो जाएगा, देखेंगे, यहां से अप्लिकेशन का नाम चेंज करेंगे, उसके बाद यहां से एडमोग का आईडी देलना है, एप आईडी, और फेस्बूक का लोगिन लगाना जादे फेस्बूक का लोगिन भी लगा सकते हो, यह ज़रूरी नहीं है, गूगल लोगिन से भी आप काम चला सकते हो, फेस्बूक इनिवल बंद भी कर सकते हो लोगिन, उसके बाद आपको यहां पर अपना प्राविसी पूलिसी का यूरल डाल देना है, तो अपको निकाल देना है, तो मैंने पहले से इस्टॉल कर रखा है, अपने डोमेन पे एडमीन पे पैनल मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहां पर हम सेटिंग पर क्लिक कर देंगे, और यहां पर प्राविसी पूलिसी पर क्लिक करेंगे, यहां पर यहां पर क्लिक करने वाले हैं, उसके बाद अपलिकेशन को हम लिंक करने वाले हैं, तो उसके लिए हम जाएंगे गिड idrp.properties fi ius namco click करना है और आपको यहां पर admin ander供ा की वर्ल्य जालना अपको दिखा है रहा हूं कहां सी डालना है आको जाना ku का api url याप्या सबसे उपर जो यवाल लाग है इसको कोपी कर लेना कुछ इस्तर से और इसको आपको पेस्ट कर देना है गाईज नूर्माली कुछ इस्तर से सिंपली पेस्ट कर दिया उसका सिंखनार कर देना आपको यहाँ पे और गाई निचे जो भी आपका API की है यह सब है इसको आपको चेंज नहीं करना है जो डिपॉल्ट है वही रहनें देना है अगर आप चेंज हो पर करते हो तो आपको पैकande ईसे बिज़ और होगा याने पीछ पी कोड के अंदर भी चेंज करना होग नहीं तो यहाine पे सिफ रहोगे तो आपका यहां पर अपना replace कर देना, one single pay account बना करके आपको यहां पर डाल देना, यहां पर key मिल जाता है, वाइप ID मिल जाता है, उसको यहां पर डाल देना, यह ज़िए आप डालोगे तभी application बिल्ड करोगे तो काम करेगा, यह से अगर आप नहीं डालते हो, तो application को और आप बिल्ड करते हो, तब का application काम नहीं करेगा, आपको सब कुछ पहले डाल देना, उसके बाद application को मुबाइल में बिल्ड करके चेक करना है, ठीक है, तो यह ज़िए application का नाम होगरा, सब कुछ एड्स, उनिट, तो एड्मिन प्रण से चेंज कर लेना है, उसके बाद आपको लोगो चेंज करना है, तो लोगो चेंज करने के लिए आपको जाना होगा, मिकमेप के अंदर, यह पर आपको सूख कर रहा है, आप आप आईकन, देख सकती इसके अंदर आपका लोगो है, मैं दिखा दे रहा हूं, इसके आप को चेंज करना हो, तो कीजी चेंज करना होगा है, मैं भी दिखाता हूँ, मिपेप में क्लिक करेंगे ए मिपेप में में कखा प्लिक करेंगे और इसके अंदर आप के लोगो पार्म योगो तो आपको लोगो बना लेना है नहीं खुтесь लोगो भीकारए और यो विजनम फतलोबे का लोगो बनाना में देंडों की jury भीकला करना होगा। इस آre अपको दालना होगा। सबी फुल्डरा दालना होगा। इस सबी पूल्डराँ में सबी करना होगा। जाना है यहाज से चेंज तरहां सबी 시बसे आपना इमेश को रिप्लेस कर देंगे। तो आपका application का इस प्लेश स्कीन भी चेंज हो जाएगा और अपना application के अंदर कोई आइकन चेंज करना चाहते हैं यही से आप चेंज चेंज कर सकते हैं आपको नाम से सिफ डिपलेश कर देना है हैं आप्लाइक से अपना प्लिकर्शन का जो इमेज है आपना एम D अपना ने आपको सब्सक्राइब करने थोरा सब्सक्राइब करना तो इंदर आपको दयाया है थेिक और यह सब्सक्राइब कर देंगे यहां से हम default account select करके create project पे यहां पे हम click कर देंगे थोड़ा सगा है यहां पको wait कर लेना है तो हमारा project यहां पर ready हो चुका है continue पे हम click करेंगे देन अपना package यहां पर type करेंगे तो देखिए अपना platform तो कहां पर डालना है मैं भी आपको बता देता हूं तो डाउंलोड करने के बाद आपको json file को open करना है ठीक है कुछ इस तरह से open करने पर control करके control c कर लेना है पहले से फाइल है इसको आपको control एक करके delete कर देना है ठीक है अभी जो copy किया था उसको control भी कर देंगे paste कर देंगे मुब कर देंगे यहां पर फिट से अब android सेलेक कर लेंगे अमारे यहां पर firebase का app के अंदर काम कत्या में firebase के अंदर आपको login create करना होगा तो उसके लिए आपको authentication पर click करना है ठीक है उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है उसका गेट स्टार्ट पर हम क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर इमेल लोगिन इनेबल कर देंगे ओके इस तरह से उसका से शेब कर देंगे उसी तरह से आपको गूगल भी इनेबल कर लेना है गूगल लोगिन और करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको यह सारे स्काम करने हैं फार वेस चेंदर तो आप चाहांगे कर सकते हो और आप गयाज इससे अर्निक कर सकते हो अगर आप गाई इस तरह का कमप्लीट अप्लिकेशन अगर आप हमसे बनवना चाहते हो ता मुझे वार्ट से पर मेसेज कर सकते हो नम्बर आपको मार डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा I hope का आपको वीडियो पसाद आपसाद चालको सब्सकाइब कर सकते हो और शुरू को लाइक कर सकते हो Okay पहें, thank you so much and bye